जय हिंद स्टूडेंट्स, आप सभी का बहुत बहुत welcome है आपके अपने YouTube channel the smart edu for you में, जो कि अब Sonu Sir Classes के नाम से अपडेट कर दिया गया है। तो जैसा कि आप सभी देख पा रहे होंगे स्क्रीन पे, हम लोग आज के इस सेशन में बात करने वाले हैं ग्रुप ए और ग्रुप के डिप्लोमा के बारे में, यानी कि इंजीनियरिंग कोर्सेज के बारे में। इसको आप दूसरे तरीके से ये भी समझ सकते हैं कि टू ईयर डिप्लोमा और थ्री ईयर डिप्लोमा में क्या अंतर होता है। इस चीज़ को हम लोग आज के इस सेशन में समझने वाले हैं, ताकि आगे जब फॉर्म रिलीज हो Polytechnic Entrance Examination 2023 के लिए, तो आपको फॉर्म भरने में कोई दिक्कत ना हो और आप कौन सी डिप्लोमा करना चाहते हो, कौन सा डिप्लोमा आपके लिए बेस्ट है, कौन सी Polytechnic आपके लिए बेस्ट हो, ये क्लियर हो जाएगा आपको। ठीक है, तो चलिए विदाउट वेस्टिंग our time आज के इस सेशन को हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं। एक एक चीज़ों को लेकर के मैं बात करूंगा आज के इस सेशन में। हम लोग स्टार्टिंग में सबसे पहले बात करेंगे यहाँ पे एडमिशन प्रोसेस के बारे में कि ग्रुप ए और के में क्या डिफरेंस होता है, एंट्रेंस एग्जाम के सिलेबस के बारे में। उसके बाद नंबर ऑफ सीट्स के बारे में बात करेंगे, एग्जाम पैटर्न जो सेमेस्टर्स होते हैं उसके ऊपर बात करेंगे। उसके बाद वैकेंसीज वगैरह के बारे में बात करेंगे कि कौन सा जॉब्स के लिए बेस्ट है, कौन सा हायर एजुकेशन के लिए बेस्ट है। इन सभी चीज़ों पे हम लोग आज के इस वीडियो में डिटेल में चर्चा करने वाले हैं। तो देखिए, सबसे पहले हम आपको स्टूडेंट्स बता दें, जिन बच्चों को नहीं पता है कि जो भी ग्रुप ए से एंट्रेंस एग्जामिनेशन दे करके इंजीनियरिंग कोर्सेज के लिए बच्चे जाते हैं, उनका जो कोर्स ड्यूरेशन होता है वो थ्री इयर्स डिप्लोमा होता है, यानी कि थ्री इयर्स का डिप्लोमा उनका होता है। ठीक है, तो जो भी स्टूडेंट ग्रुप ए के एग्जाम देकर एंट्रेंस क्वालिफाई करके ग्रुप ए के थ्रू एडमिशन लेते हैं, उनके कोर्स का जो ड्यूरेशन होगा वो तीन साल का होगा। वहीं जो स्टूडेंट ग्रुप के का फॉर्म भरेंगे और ग्रुप के के थ्रू एडमिशन लेंगे डिप्लोमा कॉलेजेस में, उनके जो कोर्स का ड्यूरेशन होगा वो टू इयर्स का यहाँ पे ड्यूरेशन होने वाला है। अगर बात करें दोनों कोर्सेज में आ, क्या है, इंजीनियरिंग है या फिर कोई और है, तो मैं ये बताऊं कि आपका ग्रुप ए के जितने ट्रेड होते हैं वो सेम ट्रेड आपको ग्रुप के में भी देखने के लिए मिलेंगे। तो मैं सीधा सीधा ये कहूं कि आपका ग्रुप जो ए है ये भी एक इंजीनियरिंग कोर्सेज हैं, ठीक है, एक इंजीनियरिंग कोर्स है। और ग्रुप के की बात करें तो इसमें भी आपके इंजीनियरिंग कोर्सेज ही आते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे ये भी क्या है, एक इंजीनियरिंग कोर्स ही है। ठीक है, तो ये हो गए आपके कोर्स ड्यूरेशन के बारे में, पाठ्यक्रम के बारे में। ठीक है, तो यहाँ पे अगर कोई बच्चा डिप्लोमा ग्रुप ए से करता है तो वो तीन साल का करेगा, और जो बच्चा ग्रुप के से डिप्लोमा करता है तो उसको दो साल का डिप्लोमा करने को मिलता है। ठीक है, चलिए इसके बाद हम लोग बात करेंगे कि इसके सिलेबस के बारे में कि इसका सिलेबस क्या होता है। ग्रुप ए से अगर हम एग्जामिनेशन को दे रहे हैं, एंट्रेंस एग्जामिनेशन को, तो इसका क्या सिलेबस होगा, और अगर हम बात करें ग्रुप के से एंट्रेंस एग्जामिनेशन देना चाहते हैं तो इसका क्या सिलेबस होगा। सिलेबस से पहले मैं यहाँ पे एलिजिबिलिटी के बारे में बात कर लूँ कि किस लेवल, मतलब क्या एलिजिबिलिटी होनी चाहिए ग्रुप ए का एग्जाम देने के लिए और ग्रुप के का एग्जाम देने के लिए क्या एलिजिबिलिटी होनी चाहिए। तो अगर आप ग्रुप ए का एंट्रेंस एग्जामिनेशन देना चाहते हैं तो या तो आप टेंथ अपीयरिंग होने चाहिए या फिर टेंथ आपका पास होना चाहिए, यानी कि आपका जो क्वालिफिकेशन होना चाहिए वो आपका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है, टेंथ क्लास है, टेंथ आप अपीयरिंग में हैं यानी बोर्ड एग्जाम देने वाले हैं या पास हैं, तो आप ये टेंथ के बाद जो है या टेंथ करते हुए एग्जाम दे सकते हैं ग्रुप ए में। लेकिन वहीं अगर हम बात करें कि टू इयर्स डिप्लोमा की, तो यहाँ पे आपका ट्वेल्थ पास होना या ट्वेल्थ अपीयरिंग है तो ही आप एंट्रेंस एग्जाम एंट्रेंस एग्जाम दे सकते हैं और यहाँ पे एडमिशन ले सकते हैं, ठीक है। तो ट्वेल्थ पास होना आपका ग्रुप के के लिए इंपॉर्टेंट है, मस्ट है, ठीक है। तो ये दोनों में डिफरेंस है। तो इसके बाद अगर हम बात करें कि सिलेबस के बारे में कि दोनों का सिलेबस क्या होता है, ठीक है, तो सिलेबस की अगर बात करें ग्रुप ए में, तो यहाँ पे जो आपके एंट्रेंस एग्जामिनेशन में पूछे जाते हैं वो पूछा जाता है पीसीएम यानी कि फिजिक्स, केमिस्ट्री और मैथ्स, ठीक है। और वो आपका अगर मैं बात करूँ कि किस लेवल का होता है तो टेंथ लेवल का यहाँ पे एंट्रेंस एग्जामिनेशन में क्वेश्चंस होते हैं। वहीं अगर हम सिलेबस की बात करें कि यहाँ पे सिलेबस क्या होता है, तो यहाँ पे भी आपके पीसीएम पूछे जाते हैं, वो भी टेंथ लेवल के ही पूछे जाते हैं। लेकिन इसके साथ साथ कुछ और भी आपका यहाँ पे पूछा जाता है, वो है आपका टेक्निकल विषयों से आपके कुछ प्रश्न होते हैं, ठीक है। कितने होते हैं वो भी मैं आपको बताऊंगा। तो यहाँ पे ग्रुप के के लिए जो बच्चे भी फॉर्म भरते हैं उनको फिजिक्स, केमिस्ट्री और मैथ्स टेंथ लेवल का जो ग्रुप ए में पढ़ना होता है वो सेम सिलेबस होता है ग्रुप के के लिए भी, वो तो पढ़ना ही होता है, लेकिन साथ में टेक्निकल विषय भी पढ़ने होते हैं। जैसे यहाँ पे जो ग्रुप के में फॉर्म भरेंगे वो K one, K two, K three ऐसे करके फॉर्म भरेंगे। तो अगर आपने के वन में भरा तो सिविल के लिए फॉर्म भरेंगे, के टू में भरेंगे तो इलेक्ट्रिकल ट्रेड के लिए फॉर्म भरेंगे, के थ्री में भरेंगे तो ऐसे ही अलग अलग आपका के फोर में भरेंगे तो मैकेनिकल के लिए भरेंगे, ऐसे ही करके अलग अलग ग्रुप में यहाँ पे डिवाइड किया गया है। तो यहाँ पहले से ही आपका ट्रेड निर्धारित होता है, जबकि ग्रुप ए में आप जब एंट्रेंस एग्जाम दे लेते हो तो काउंसलिंग के टाइम पे सिलेक्ट करते हो कि किस कॉलेज में और किस ट्रेड में आपको एडमिशन लेना है, ठीक है। तो यहाँ पे अगर मैं बात करूँ कि पीसीएम से कितने क्वेश्चन आते हैं ग्रुप के में, तो 40% क्वेश्चन आते हैं, यानी 40 क्वेश्चन आपके पीसीएम से यानी फिजिक्स, केमिस्ट्री और मैथ्स से आते हैं, और 60% क्वेश्चन आपके आते हैं टेक्निकल से। टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चन होते हैं 100, तो 60 क्वेश्चन टेक्निकल से आते हैं और 40 क्वेश्चन आपके पीसीएम यानी फिजिक्स, केमिस्ट्री एंड मैथ्स से आते हैं। तो ये होता है यहाँ पे ग्रुप ए और ग्रुप के के सिलेबस में डिफरेंस। जबकि सिलेबस बात करें ग्रुप ए की तो यहाँ पे 100% क्वेश्चन आपके फिजिक्स, केमिस्ट्री और मैथ्स से आते हैं, यानी 100 आउट ऑफ 100 क्वेश्चन 10th level से फिजिक्स, केमिस्ट्री और मैथ्स से यहाँ पे उठाए जाते हैं। तो ये हो गए दोनों के सिलेबस में डिफरेंस। जय हिंद। Sonu Sir Classes आप सभी के लिए Polytechnic Entrance Examination 2023 की तैयारी के लिए लाया है इंटरेक्टिव कोर्सेज। अगर आप यूपी से हैं तो आपके लिए है Vijay Batch, अगर आप बिहार से हैं तो आपके लिए है लक्ष्य बैच, अगर आप झारखंड से हैं तो आपके लिए है योद्धा बैच, और अगर आप उत्तराखंड से हैं तो आपके लिए है अभिनंदन बैच। तो इन सभी में जाकर के आप इनरोल कर सकते हैं। लेकिन अगर आप बिना ज्वाइन किए इस कोर्सेज के कंटेंट को देखना चाहते हैं तो ऑल कोर्सेज में जाकर के व्यू डेमो पर क्लिक करके आप सभी कंटेंट को देख सकते हैं, जिसमें आपको मिलता है प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर के 21 सेट Original question paper, साथ ही में subject wise live theory plus objective classes, subject wise chapter wise quizzes आपको मिल जाते हैं। साथ ही आपको टारगेट 2023 टेस्ट सीरीज मिल जाती है, जिसमें आपको 21 सेट के मॉक टेस्ट के साथ साथ वीकली टेस्ट क्वेश्चन पेपर और यहाँ पे गेस पेपर 2023 भी मिल जाएगा। और इसमें कुछ फ्री टेस्ट भी हैं जिसमें आप अपने डेमो के आधार पर इन सभी में चेक कर सकते हैं, आप टेस्ट दे सकते हैं, जिसमें आप यहाँ पे टेस्ट के बाद रिजल्ट में एक्यूरेसी देख पाएंगे, अपने मार्क्स दे पाएंगे, अपने रैंक को देख पाएंगे कि आपका रैंक जितने भी बच्चे ने एग्जाम दिया है उनमें से कौन सा रैंक है। ये जो कार्ड है, जो रिजल्ट है वो अपने दोस्तों के साथ आप शेयर कर सकते हैं। तो आज ही जाइए, फ्री में टेस्ट दीजिए और जो रिजल्ट है वो अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए। और मैं आपको बता दूं कि जो फर्स्ट 500 स्टूडेंट्स हमारे इस कोर्स को ज्वाइन करेंगे उनको मिलने वाला है एक्सक्लूसिव 20% का डिस्काउंट, और आपको यूज करना होगा कोड टारगेट 2023। तो टारगेट 2023 यूज करिए और इस कोर्स पे एक्सक्लूसिव डिस्काउंट पाइए। इसके बाद बात करेंगे, आपने एंट्रेंस एग्जाम दे दिया, सिलेबस देख लिया, पास हो गए। अब बात करें काउंसलिंग की कि नंबर ऑफ सीट्स किस में अधिक होते हैं, किस में जो है नंबर ऑफ सीट अधिक होते हैं। तो इसमें देखिए ग्रुप ए में अगर हम बात करें तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि यहाँ पे ट्रेड वगैरह पहले से डिसाइड नहीं होती है, ठीक है। तो यहाँ पे नंबर ऑफ सीट्स जो है मोर होती है, यानी अधिक चॉइसेस आप भर सकते हैं, आपके पास मोर चॉइसेस होती हैं, यहाँ पे मोर सीट्स होते हैं, ठीक है। लेकिन जब अगर मैं बात करूं ग्रुप के की तो यहाँ पे लेस सीट जो है होती हैं। आप इस बात से अंदाज़ा लगा सकते हैं कि किसी एक ट्रेड में ग्रुप ए के थ्रू अगर नंबर ऑफ सीट की बात करें तो वो छप्पन से लेकर के साठ सीटें होती हैं, ठीक है। इवनिंग मॉर्निंग दोनों मिला के चल रहा है तो लगभग 120 सीटें तक चली जाती हैं। लेकिन वहीं अगर मैं बात करूं आपके, आपके ग्रुप के की तो इसमें मैक्सिमम टू मैक्सिमम चार से छः सीट ही होती हैं एक ट्रेड में, ठीक है। तो आप सीधे दस गुने का अंतर पड़ता है, सीधे टेन टाइम्स कम हो जाती हैं सीटें ग्रुप के में। तो इस बात से भी अंदाज़ा आप लगा सकते हैं कि आपका ग्रुप के में कितनी लेस सीटें होती हैं। तो इसमें जो नंबर ऑफ सीट्स होते हैं वो काफ़ी ज़्यादा कम होते हैं, ठीक है। अब बात करें कि जो बच्चा ग्रुप ए के थ्रू एडमिशन लेता है Polytechnic में उस उसको कौन से सेमेस्टर में एडमिशन मिलता है और ग्रुप के के थ्रू जो बच्चा एडमिशन लेता है उसको कौन से सेमेस्टर में एडमिशन मिलता है और कितने सब्जेक्ट्स पढ़ने पड़ते हैं। तो जो बच्चा ग्रुप के ग्रुप ए से एडमिशन लेता है, ठीक है, थ्री इयर्स डिप्लोमा में एडमिशन लेता है, उसको पांच सब्जेक्ट फाइव सब्जेक्ट्स पढ़ने पड़ते हैं, ठीक है। और इसको जो एडमिशन मिलता है वो फर्स्ट सेमेस्टर में मिलता है, पहले सेमेस्टर में एडमिशन मिलता है। वहीं अगर हम बात करें कि जो बच्चा ग्रुप के का एंट्रेंस क्वालिफाई करके और लेटरल एंट्री से एडमिशन लेता है, इसको लेटरल एंट्री बोलते हैं, उसको टोटल अगर हम बात करें, पहले तो सेमेस्टर हम आपको बता दें कि इसमें थर्ड सेमेस्टर में एडमिशन मिलता है। किसमें मिलता है? थर्ड सेमेस्टर में डायरेक्ट एडमिशन मिल जाता है। इसका एक साल जो है यहाँ पे बच जाता है, सेव हो जाता है। लेकिन जो फर्स्ट सेमेस्टर में इसके एग्जाम छूट गए हैं उसको थर्ड सेमेस्टर में देना पड़ता है, जो फोर्थ जो सेकेंड सेमेस्टर में एग्जाम छूट गए हैं उसको फोर्थ सेमेस्टर में देना पड़ता है। तो अगर यहाँ पे सब्जेक्ट की बात करें तो यहाँ पे दस सब्जेक्ट्स के एग्जाम देने पड़ते हैं एक साथ। किसको? जो बच्चा ग्रुप के से लेटरल एंट्री ले रहा है, जो डायरेक्ट थर्ड सेमेस्टर में एडमिशन ले रहा है, उसको यहाँ पे टोटल दस विषयों के साथ परीक्षा सेमेस्टर परीक्षा पास करनी पड़ती है, ठीक है। तो ये दोनों में यहाँ पे सेमेस्टर की स्टडी में, पढ़ाई में डिफरेंस होता है। तो थर्ड और फोर्थ सेमेस्टर तक ये चलता है, बाकी फिफ्थ सेमेस्टर से ग्रुप ए और ग्रुप के के जो सिलेबस होते हैं वो सेम हो जाते हैं, सेम सब्जेक्ट सब्जेक्ट जो है दोनों को ही पढ़ने पड़ते हैं। तो ये दोनों में अंतर होता है। अगर हम बात करें वैकेंसीज की, जॉब्स की, अपॉर्चुनिटीज़ की, तो यहाँ पे जो आ, बात करें ग्रुप ए है यानी कि थ्री इयर्स डिप्लोमा है, आपने बहुत सारे फॉर्म में देखा होगा या मैक्सिमम फॉर्म में देखा होगा कि ये मेंशन होता है कि जो स्टूडेंट हो वो थ्री ईयर डिप्लोमा मस्ट है उसके लिए। तो देखिए वहाँ पे जहाँ पे भी थ्री इयर्स डिप्लोमा लिख देता है वहाँ पे ये जो टू ईयर वाले स्टूडेंट हैं वो एलिजिबल नहीं होते हैं। और इस जो जैसे यहाँ पे आपने पढ़ाई के लिए भी नंबर ऑफ सीट्स देखे कि यहाँ पे मोर है ग्रुप ए में, वैसे ही यहाँ पे मैं बात करूँ जॉब की या वैकेंसीज की या अपॉर्चुनिटीज़ की, तो यहाँ पे आपको मोर अपॉर्चुनिटीज़, मोर जॉब्स देखने के लिए मिलती हैं, अधिक से अधिक जॉब्स देखने के लिए मिलती हैं, ठीक है। और स्पेशली स्पेसिफाइड होता है कि थ्री इयर्स का डिप्लोमा होना चाहिए, ठीक है। वहीं अगर मैं बात करूँ ग्रुप के के लिए तो यहाँ पे लेस जॉब्स भी होती हैं, यानी कि जॉब्स की संख्या इसमें ग्रुप के के बाद जो है कम होती है, कम यहाँ पे ऑप्शंस होते हैं, ठीक है। तो मैं इसको ओवरऑल देखते हुए आपके लिए यही कहूँगा कि अगर आप देखिए, मैं मैंने एक चीज़ और भी थंबनेल में मेंशन किया था मेंशन किया था कि कौन सा डिप्लोमा बेस्ट है, ये भी आपका ये जो क्वेश्चन है ये क्लियर हो जाएगा। इसमें कैसे क्लियर होगा, आप ऐसे समझ सकते हैं कि अगर आप डिप्लोमा करने के बाद जॉब में जाना चाहते हैं, आप जेई बनना चाहते हैं किसी कंपनी में, किसी गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन में, तो आपके लिए जो सबसे बेस्ट कोर्स है वो ग्रुप ए यानी कि थ्री ईयर्स का डिप्लोमा है। तो अगर आप जॉब करना चाहते हैं, ठीक है, आप थ्री अगर आप जॉब करना चाहते हैं किसी कंपनी में या फिर किसी गवर्नमेंट अथॉरिटी का एग्जाम देना चाहते हैं, तो उसके लिए आपको थ्री इयर्स का डिप्लोमा करना चाहिए, ठीक है। और इसके लिए मिनिमम जो है आपका टेंथ पास होना आवश्यक है, ठीक है। तो आप ग्रुप ए में फॉर्म भरें। तो यहाँ पे अगर मैं बात करूँ किसके लिए बेस्ट है कि अगर आप जॉब करना चाहते हैं आफ्टर स्टडी तो आपके लिए बेस्ट है, ठीक है। अगर वहीं बात करें ग्रुप के के लिए तो वहीं आप अगर डिप्लोमा के बाद हायर एजुकेशन में जाना चाहते हैं और अधिक पढ़ाई करना चाहते हैं तो उसके लिए आपका जो ग्रुप के होता है वो बेस्ट होता है। अगर मैं आपको बताऊं क्लियरली कि कैसे ये बेस्ट होता है तो देखिए, जैसे आप चार साल में कोई एक बीटेक का कोर्स कर रहे हैं, सिर्फ सिर्फ एक बीटेक का कोर्स कर रहे हैं, वहीं अगर कोई दूसरा स्टूडेंट है एक बीटेक का कोर्स कर रहा है और दूसरा एक स्टूडेंट है जो बीटेक के अलावा दो साल का इसने क्या कर लिया, डिप्लोमा कर लिया ग्रुप के के थ्रू, ठीक है, दो साल का डिप्लोमा कर लिया और उसके बाद इसने बीटेक भी कर लिया। अब बीटेक इसके लिए मात्र थ्री इयर्स का होगा, तो थ्री और टू मिला करके फाइव ईयर्स में ये दोनों पालेगा, यानी डिप्लोमा प्लस बीटेक ये कर लेगा, ठीक है, डिप्लोमा प्लस ये बीटेक कर लेगा। तो एक स्टूडेंट यहाँ चार साल में सिर्फ वो उसको बीटेक की जो है डिग्री मिलेगी, वहीं पे यहाँ पे जो दूसरा स्टूडेंट होगा जो डिप्लोमा करता है ट्वेल्थ के बाद और उसके साथ ही यहाँ पे क्या कर लेता है, बीटेक कर लेता है, तो यहाँ डिप्लोमा प्लस बीटेक उसको पाँच साल में ही मिल जाएगा। तो यहाँ पे उसके लिए और स्पेशलाइजेशन हो जाएगा, उसके लिए और खासियत हो जाएगी, ठीक है। तो अगर आप ट्वेल्थ करने के बाद, डिप्लोमा करने के बाद और आगे पढ़ाई करना चाहते हैं, यानी बीटेक वगैरह करना चाहते हैं, ठीक है, या यूँ कहें कि डिप्लोमा करने के बाद कोई जॉब ज्वाइन करने करने के साथ साथ आप अपने आगे की पढ़ाई करना चाहते हैं, तो आप ग्रुप के के तरफ जा सकते हैं। और वहीं अगर बात करें कि फुल टाइम आपको डिप्लोमा करने के बाद जेई बनना है, ठीक है, तो आप क्या कर सकते हैं, यहाँ पे ग्रुप ए को प्रेफर कर सकते हैं, ग्रुप ए के साथ जा सकते हैं। तो I hope आप सभी को ग्रुप ए और ग्रुप के में जितना भी डाउट होगा सिलेबस से लेकर के जॉब वैकेंसीज तक, वो सारी आपको क्लियर हो गई होंगी। और अगर आपका कोई भी डाउट रह गया है तो आप आज के इसी वीडियो के कमेंट सेक्शन में कमेंट कर देना, आपका डाउट आपका डाउट पिक कर लिया जाएगा और नेक्स्ट किसी भी वीडियो में आपका वो जो डाउट होगा उसको लेकर के और उसका आंसर दे दिया जाएगा, ठीक है। तो मैं आपको बता दूं कि एक फरवरी 2022 से एक न्यू बैच स्टार्ट हो रहा है आप सभी के लिए, ठीक है। जो भी बच्चे एंट्रेंस एग्जामिनेशन की प्रिपरेशन करना चाहते हैं, आप चाहे ग्रुप ए के हों चाहे ग्रुप के के हों, पीसीएम आपको पढ़ना ही है, फिजिक्स केमिस्ट्री और मैथ्स, तो स्पेशली इनके लिए स्पेशल कोर्स होगा। कोर्स लॉन्च हो चुका है, एक फरवरी से उसमें क्लासेज स्टार्ट हो जाएंगी। आप सभी बिना देरी के उसको ज्वाइन कर सकते हैं और अगर आप अभी ज्वाइन करते हैं तो आपको बीस परसेंट का डिस्काउंट वहाँ पर मिल जाएगा। तो अभी जाइए और उसको ज्वाइन करिए। और ज्वाइन करने में कोई भी दिक्कत आती है तो मेरे WhatsApp number nine zero seven six nine two nine seven eight four पे आप उसकी जानकारी दे सकते हैं। साथ ही में आप सभी टेलीग्राम ग्रुप से जरूर जुड़ें, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। उस लिंक पर क्लिक करके आप ज्वाइन कर लीजिए टेलीग्राम ग्रुप, ताकि समय-समय पर क्लासेस की अपडेट और अनदर वीडियोस की अपडेट आपको मिलती रहेंगी। और अभी तक अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके जो नोटिफिकेशन बेल है उसको प्रेस करके ऑल पे सिलेक्ट कर लीजिए ताकि कोई भी वीडियो कोई भी अपडेट आए तो उसकी जानकारी सबसे पहले आपको मिले। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें। आज के इस सेशन में बस इतना ही, मिलेंगे किसी अन्य वीडियो लाइव सेशन के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम। आप सभी स्वस्थ रहें, मस्त रहें।